Assalamu alaikum one class. I am your science teacher. This is our 11th lecture. Please open the books of science, page number 6. था ह्यूमन बॉडी लेसन हमारा फिनिश हो गया है। आज हमने उसकी एक्सरसाइज करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। वन है चूज़ the correct answer. उन्होंने फोर फोर ऑप्शन दिए हुए हैं और उनमें से वो कह रहे हैं कि जो करेक्ट आंसर है उसको आप लोगों ने चूज़ करना है। फर्स्ट है which part of the body do you use. कहते हैं कौन सा बॉडी पार्ट आप इस्तेमाल करते हो to hold a pencil, pencil पकड़ने के लिए। अब ये देखिए मैंने पेंसिल पकड़ी हुई है तो वो यही पूछ रहे हैं कि आप कौन सा बॉडी पार्ट यूज़ करते हैं पेंसिल पकड़ने के लिए, तो कौन सा करते हैं? फिंगर्स। फर्स्ट है फिंगर्स, टॉस, नेल्स, एल्बोज। तो कौन सा बॉडी पार्ट यूज़ करते हैं? फिंगर्स। तो फिंगर्स के ऊपर आप लोगों ने इस तरह से टिक कर देना है। नेक्स्ट है what does a kitten grow into, कि एक किटन जो है वो बड़ी होकर क्या बनती है, यानी कि एक बिल्ली का जो छोटा बच्चा होता है उस वो बड़ा होकर क्या बनता है? बॉय, गर्ल, डॉग, कैट। तो क्या बनता है? बॉय, गर्ल, डॉग या cat? Kitten grow into cat. तो कैट पर आपने टिक कर देना है। नेक्स्ट है how many thumbs do humans have. Human यानी कि इंसानों के कितने अंगूठे होते हैं? वन क्लास हमारे टू हैंड्स होते हैं तो हमारे कितने अंगूठे हुए? टू। तो हम टू वाले ऑप्शन पर टिक कर देंगे। नेक्स्ट है which of these is a living thing. इन चीज़ों में से कहते हैं ये चार चीज़ों ने नीचे दी हुई हैं, उनमें से लिविंग थिंग कौन सी है? फर्स्ट है बाईसाइकिल, फिर है हैट, क्रो, पेंसिल। तो लिविंग थिंग कौन सी चीज़ है? क्रो, क्योंकि क्रो खाता भी है, उठता भी है और चलता फिरता भी है, बड़ा भी होता है। नेक्स्ट है which of the following is not a part of human body. कहते हैं कौन सा पार्ट हमारी ह्यूमन बॉडी का नहीं है, यानी कि हम इंसान हैं तो इंसानों का जो बॉडी पार्ट है वो हमें सारे पता हैं, तो वो बताएं कि कौन सा बॉडी पार्ट इंसानों का नहीं है। हेड, हेड होता है ना इंसानों में, यस। नेक, यस। टेल, धुम, दुम होती है हमारी, नो, तो टेल पर हम टिक कर देंगे। बैक, कमर, कमर भी हमारी होती है, तो क्या ऑप्शन टिक हो जाएगा? टेल। तो टेल पर आपने टिक कर देना है। वन क्लास ये थे हमारे आज के choose the correct answer. Next देखें, नेक्स्ट हमने टिक और क्रॉस करने हैं, चलिए करते हैं।
सेकंड क्वेश्चन है हमारा, mark the sentences with tick और क्रॉस। तो ये सेंटेंसेस उन्होंने नीचे हमें दिए हुए हैं, कहते हैं इनको आप लोगों ने मार्क करना है टिक और क्रॉस के साथ। उन्होंने सामने बॉक्सेस बनाए हुए, तो उनमें उनमें हमने राइट करना है। फर्स्ट है all human beings begin life as babies. कहते हैं जितने ह्यूमन बींग्स होते हैं वो छोटे बच्चे होते हैं पहले, फिर वो बड़े होते हैं। क्या ये सही है? यस, सब बदले बच्चे होते हैं फिर बड़े होते हैं। तो हम इस फर्स्ट वाले बॉक्स में हम क्या कर देंगे? टिक। नेक्स्ट है all living things need air. सारे लिविंग थिंग्स को कहते हैं हवा की ज़रूरत होती है। हम सांस लेते हैं ना, तो सांस लेने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है? हवा की। तो ये क्या आ जाएगा? टिक। फिर है all children look the same. सारे जो बच्चे होते हैं वो एक जैसे दिखाई देते हैं। नो, आँख, कान, नाक, जुबान वो तो सबकी होती है, लेकिन वो एक जैसे नहीं दिखते। तो इसका क्या आ जाएगा? क्रॉस। फिर है plants do not need food to grow. कहते हैं प्लांट्स को खुराक की ज़रूरत नहीं होती। गलत, क्योंकि उनको हम पानी भी देते हैं, खाद वगैरह भी डालते हैं, तो प्लांट्स को फूड की ज़रूरत होती है। तो ये क्या आ जाएगा? क्रॉस। फिर है human beings, plants and animals grow. कहते हैं ह्यूमन बींग्स, इंसान, पौधे और जानवर सब बड़े होते हैं। यस, सब बड़े होते हैं। आज का हमारा लेसन वन क्लास यहाँ तक ही है। आप लोगों ने ये टिक और क्रॉस और साथ में ये करेक्ट आंसर सोल्व करने हैं और इनको अच्छे से याद भी करना है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।